हेलो एवरीवन, तो आज हम यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं जो CHEMICAL KINETICS से रिलेटेड है। और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके बाद हम इसके सॉल्यूशन को आराम से करेंगे। तो चलो देखते हैं क्या कह रहा है question. For the reaction, reaction दे रखी है तो उसको दे रखी है तो यहाँ पे भी लिख देते हैं two A will be equal to B plus three C. If minus D A by D D T will be equal to ये, इसने क्या दे रखा है यहाँ पे वैल्यू दे रखी है, किसकी वैल्यू दे रखी है, minus D A by D T. ये दे रखा है rate of disappearance of A and rate of disappearance of B, sorry rate of formation of B and rate of formation of C. देखो जब भी हम रेट ऑफ डिफॉर्मेशन की या रेट ऑफ फॉर्मेशन की बात करते हैं तो उसमें स्टीशियोमेट्रिक कोफिशिएंट को इंक्लूड नहीं करते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आना चाहिए यहाँ पे स्टीशियोमेट्रिक कोफिशिएंट इंक्लूड नहीं किया गया है तो ये क्या होगा, रेट ऑफ डिसअपियरेंस होगा। तो आपके लिए सबसे पहले इसके लिए रेट लॉ इक्वेशन लिखनी है, तो कैसे लिखोगे, ये हो जाएगा बच्चों one by two minus D A by D T will be equal to D B by D T will be equal to one upon three D C by D T. देखो मैंने कैसे लिखा, यहाँ पे जब भी हम रेट लॉ इक्वेशन लिखते हैं पूरी रिएक्शन के लिए तो वहाँ पे स्टीशियोमेट्रिक कोफिशिएंट को हम डिवाइड कर देते हैं, राइट। तो वन बाई टू माइनस क्यों लगाया, क्योंकि ये रिएक्टेंट के लिए है, minus D A by D T will be equal to D B by D T will be equal to one upon three D C by D T. तो अब देखो यहाँ पे हम इनकी वैल्यू रख देते हैं भाई, minus D A by D T की वैल्यू कितनी दे रखी है, यहाँ पे दे रखी है के वन ए का स्क्वायर, तो हम लिख देते हैं यहाँ पे one by two K one A का square. D B by D T की वैल्यू कितनी दे रखी है, के टू ए का square, one by three D C by D T की वैल्यू कितनी दे रखी है, यहाँ पे दे रखी है वन बाई थ्री, हम ऐसे लिख दे, D C by D T की वैल्यू दे रखी है यहाँ पे के थ्री ए का स्क्वायर। अब हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे आपस में, राइट। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे देखो के वन ए का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, टू इंटू के टू ए का स्क्वायर, ए के स्क्वायर से ए का स्क्वायर कैंसिल, तो मैं लिख सकता हूँ K one will be equal to two into K two, या फिर ऐसे भी लिख सकता हूँ कि K two will be equal to K one divided by two लिख सकते हैं ना। इस टू को मैंने केवल यहाँ नीचे भेज दिया है, राइट। एक हमारा ये रिलेशन आ गया, इसको आप ध्यान में रखोगे। फिर हम इन दोनों को आपस में क्या कर सकते हैं, रिलेट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, के टू ए का square will be equal to one by three K three A का स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए नॉ ए नॉट से ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ पे क्या हो गया बच्चों, K three will be equal to, sorry यहाँ पे क्या है के टू, K two will be equal to K three divided by three. तो ये हमारा क्या रिलेशन आ गया एक कि भाई के टू बराबर K three divided by three, एक रिलेशन ये आ गया। अब इन सबको यदि मैं कंबाइन कर लूँ तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा K one divided by two will be equal to K two, और के टू की वैल्यू कितनी है बच्चों, K two will be equal to K three divided by three, K three divided by three. तो ये जो ऑप्शन है कौन सा होगा राइट, तो यहाँ पे ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, option D. K one divided by two, K one divided by two will be equal to K two, K two, K three divided by three, K three divided by, तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको रेट लॉ इक्वेशन लिखना है, जो वैल्यू दे रखी है उस वैल्यू को लिखना है, एक दूसरे से आपको इनको कंपेयर करना है, जो रिजल्ट आया उनको एक लाइन में लिख दो, आपका आंसर आ जाएगा। उम्मीद है क्वेश्चन आपको आसानी से समझ में आया होगा। और यदि आप चाहते हैं इसी प्रकार के क्वेश्चन हम सॉल्व करें, हम देखें, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, साथ में आपको बेल आइकन को क्लिक करना पड़ेगा ताकि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलता रहे।